हाँ बताइए।
छब्बीस साल की शिक्षित युवती मंत्री जी से रोजगार की भीख मांगती रही, लेकिन सत्ताधारी नेता कैसे दुत्कार कर निकल जाते हैं, कैसे बदतमीजी करते हैं, इस बात को रखने की कोशिश करेंगे और बताने की कोशिश करेंगे। नमस्कार, मैं मौजूद हूं Durgesh Mishra एक Naye Mudde के साथ। सबसे पहले बीजेपी सरकार के एक कद्दावर नेता का वीडियो देखिए, जो शायद पहले मायावती के साथ पिछलगू हुआ करते थे, लेकिन मौजूदा वक्त की सत्ता में अब एक हनक बनाए हुए हैं, वो भी श्रम विभाग, जो कि बहुत मायने रखता है उत्तर प्रदेश सरकार के लिए। लेकिन सबसे पहले ये वीडियो, चर्चा बाद में।
हमारी प्रार्थना करें, आप हमारी सुनो। मैं हाँ बताइए।
तुम्हारा कोई फार्म यहाँ भरा है?
हाँ हाँ सर, मैंने
योजना का लाभ तुमको तभी मिलेगा जब तुम यहाँ पास हो।
सर मेरे माँ बाप पुराने, मैंने आपको कागज दिए थे, जरा कृपा
निधि नाम की ये महिला बी ए पास है। इसके परिवार में माता पिता के साथ ये स्वयं रहती है। मंत्री जी एक कार्यक्रम में पहुंचे थे जो सीधे तौर पर साइकिल वितरण का कार्यक्रम किया गया था, यानी कि उस श्रम विभाग के द्वारा जिसके मंत्री swami prasad maurya हैं। ये वो swami prasad maurya जो मैंने पहले भी बताया कि मायावती के पिछलगू हुआ करते थे, लेकिन मौजूदा वर्त, वर्तमान की सरकार में जो सत्ताधारी है, जो हनक है, वो बखूबी से मंत्री जी के बातों से, मंत्री जी के चेहरे से, मंत्री जी के शब्दों से, मंत्री जी के तरीकों से और मंत्री जी के भावों से साफ तौर पर जाहिर होता है कि महिलाओं के प्रति वो कितने संवेदनशील हैं, या यूं कहें कि महिलाओं की कैसी बेइज्जती करते हैं, उसने उन्होंने अपना असली चेहरा दिखा दिया है। साइकिल तो मिली नहीं साहब, लेकिन निधि ने जो सरकारी नौकरी नहीं बल्कि प्राइवेट नौकरी मांगने की भी कोशिश की, लेकिन ऐसे दुत्कारा कि जैसे मानो गली मोहल्ले में चलने वाला कोई जानवर हो। साहब क्या कहेंगे आप, क्या जान पा जान जान पाएंगे आप कि वर्तमान की सरकार में सत्ता में बैठे ऐसे बीजेपी नेताओं के बल पर जो हनक है, जो बखूबी है, जो महिलाएं असुरक्षित हैं, या यूं कहें कि जो नारी सशक्तिकरण का जिम्मेदारी प्रदेश के मुखिया योगी आदित्यनाथ ने उठाई है, या यूं कहें कि प्रधानमंत्री ने उठाई है, उस पर कैसे पलीता लगा रहे हैं, कैसे धज्जियां उड़ा रहे हैं। सीधे तौर पर आप ये वीडियो देख पाए थे, फिर से कहेंगे कि वीडियो के अंत में आप जरूर देखिएगा कि सत्ताधारी नेता किस कदर बदतमीजी में आमादा हैं, लेकिन मौजूदा सरकार की हनक है, सत्ता है, जो सीधे तौर पर बोल पा रही है, सीधे तौर पर देख पा रही है और उसको बखूबी से समझा भी जा रहा है। लेकिन दो हज़ार बाईस के चुनाव में क्या ये सत्ताधारी पार्टी इस नेताओं के सहारे से चुनाव लड़ेगी, या यूं कहें कि इन महिलाओं की बेइज्जती करने के बाद क्या उम्मीद करते हैं महिलाओं से? साहब ये तो वक्त बताएगा। लेकिन आपको अगर वीडियो समझ में आया हो, कुछ जानकारी मिल पाई हो तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करें और हाँ, वीडियो एक बार अंत में जरूर देखें। नमस्कार।
प्रार्थना करें, आप हमारी सुनो, मैं हाँ बताइए।
पहले सुनो, तुम्हारा कोई फार्म यहाँ भरा है?
हाँ हाँ सर, मैंने
योजना का लाभ तुमको तभी मिलेगा जब तुम यहाँ पास हो, समझी?
सर मेरे माँ बाप पुराने, मैंने आपको कागज दे दिया।
हटिए तो हटिए हटिए।